हमारे ग्रंथों में आयरुवेद का शानदार वर्णन करते हुए कहा गया है हिता हितम, सुखम दुखम, आयुहु तस से हिता हितम, मानम चातच यत्रे उक्तम, आयरुवेद सा उच्चते यानि आयरुवेद कई पहलों का ध्यान रखता है, यह स्वास एवन दिरगाईों को सुलिश्चित करता है शारेरिक ताकत से लेकर मानसिख स्वास तक आयरुवेद का प्रभाव अपार है आयरुवेद पांच हजार साल पुरानी चिकिस्सा पद्धती है, जो हमारी आधुनिक जीवन शैली को सही दिशा देने और स्वास ते के लिए लापकारी आदतें विक्सित करने में सायक होती है आज पूरी दुनिया में आयरुवेद की लोप्रियता लगतार बढ़ती जा रहे है यूथो आयरुवेद में कई दिशा निर्देश, जड़ी बूटियों, शारिरिक मासिक अभ्यासो आदी का उल्लेख है लेकिन इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आयरुवेद के नो रतनों के बारे में जिनको अपने जीवन में शामिल करके हम सदा ही निरोग और स्वस्ते रह सकते हैं आईए जानते हैं इनके बारे में सुखत नीद स्वस्ते और आनंद का एक अच्छा स्तरोथ है प्रति दिन मालिश करके आयरुविद्धी के दुष्प्रभावों से बचें बहतर स्वस्ते के लिए व्यायाम प्रति दिन नासा पुटों में तेल डालने से आप स्वस्ते रहते हैं अच्छा आहार अभ्यास आपको बीमारियों से दूर रखता है वेक निरोज से बचने पर आप कई रोगों से बच सकते हैं सुखी और आरामदाइक जीवन जीने के लिए आच्रल सहीता का पालन करें काया कल्प करने वाले सौंदर विज्ञान द्वारा अपने स्वास्त को बहतर बनाएं मौसमी परिवर्तन के दुष प्रभावों से बचने के लिए रितुचर्या का पालन करें मौसम के अनुसर आहर विहार या खानपान का पालन करना ही रितुचर्य कहलाता है यह थे आहरोवेट के नौरत में जिनका पालन करने से आप समकर स्वास्त को परापकर स्वास्त और खुशाल जीवन जीसकते हैं टो आहरोवेट को अपने जीवन में शामिल कर folklore लोगों को कहे ना और स्वास्त को कहन हाँ